देखिए, हमारे शास्त्र हमेशा से बताते हैं कि किस प्रकार से जो प्रतिमा है वो कोई मिट्टी की मूर्ति नहीं होती है, लेकिन वो साक्षात भगवान होते हैं। प्रतिमा नहीं तुम ही साक्षात ब्रजेंद्र नंदन। तो भगवान केवल मूर्ति नहीं है, लेकिन वो साक्षात अपने स्वरूप में विद्यमान है, विग्रह के रूप में। तो जिस प्रकार से हमें ठंड लगती है, जिस प्रकार से हमें भूख लगती है, उसी प्रकार से हमें भी उन्हें सेवा देनी चाहिए। सनातन धर्म की असल में ये विशेषता है कि अन्य स्थानों पर हम भगवान से कुछ ना कुछ मांगने जाते हैं, लेकिन सनातन धर्म में हम खुद भगवान को सेवा देना चाहते हैं। यानी कि जैसे कोई बच्चा होता है, बच्चा पहले माता पिता से माँगता है कि माता मुझे चॉकलेट चाहिए, मुझे ये चाहिए, वो चाहिए, लेकिन जब बड़ा हो जाता है, समझदार हो जाता है, तो खुद वो माता पिता को देना चाहता है। तो उस प्रकार से जो सनातन धर्म है वो हमेशा ये सिखाता है कि हमें किस प्रकार से भगवान की सेवा करनी चाहिए, उन्हें प्रसन्न करने का प्रयास करना चाहिए, हमें उन्हें सेवा देना चाहिए। तो उसी प्रकार से सर्दी के मौसम में हम लोग भी माता वैभव लक्ष्मी मंदिर में यहाँ पर श्री लक्ष्मी नारायण भगवान को रोज़ सुबह जब उठाते हैं तो चादर से ढके होते हैं, रात को सुलाते समय चादर से ढकते हैं ताकि भगवान को ठंड ना लगे, और उन्हें गर्म दूध और मेवा इन सब का भोग लगाया जाता है ताकि भगवान को भी जो सर्दी का मौसम है उससे उनकी अच्छे से सेवा होए और उन्हें इन सारी परिस्थितियों से बचाया जा सके।
लक्ष्मी माता की जय। देखिए, जिस प्रकार भक्तों को सबको ठंड लगती है, उसी प्रकार देवी देवताओं को ठंड लगती है, उसी प्रकार यहाँ मंदिर में पूरा आयोजन किया जाता है और मतलब ठंड के लिए उनके लिए कंबल और शाल उड़ाए जाते हैं माता रानी को।
ये माता वैभव लक्ष्मी मंदिर है। इस मंदिर में मैं डेली आती हूँ, लेकिन आज कुछ अजीब ही व्यवस्था है माता रानी की, क्योंकि ठंड के हिसाब से ये मंदिर में भी माता रानी जी का गरम गरम चीज़ों का भोग लगाया गया है। जैसे गरम दूध है, मेवा है, काजू है, बादाम है, इन सब चीज़ों का भोग लगाया गया। इससे माता रानी को ठंड न लगे, उनको शाल वगैरह उड़ाए जाते हैं। हर साल ठंड में माता रानी का भोग लगता है।
ठंड कितनी है Kanpur में?
अरे इसमें Kanpur में तो बहुत बहुत ठंड है, बहुत शीत लहर चल रही है, जिससे सुबह सुबह आने का मन करता है, लेकिन जाड़ा भी लगता है, लेकिन लगता है माता रानी को देख लें तो थोड़ी ठंड कम लगेगी, उनको भी गर्माहट मिले।